Skin care routine follow कर रहे हो, एक्सपेंसिव प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो, फिर भी Skin में कोई ग्लो नहीं। Skin में दिखता है dullness, anti ageing and pigmentation. ये सारे सिम्टम्स है dehydration. Dehydrate skin and hydrate skin. Hey guys, welcome back to my channel. आज का टॉपिक है how to treat dehydrated skin. Hydration दो टाइप का होता है, एक है बॉडी हाइड्रेशन, दूसरा है सेलुलर हाइड्रेशन। अब हम सबको पता है कि पानी पीने से बॉडी हाइड्रेट होती है, पर पानी पीने से बॉडी तो हाइड्रेट होती है, पर हमारा फेस हाइड्रेट क्यों नहीं होता है? फेस क्यों डल, ड्राई, डैमेज, सेंसिटिव हो जाता है, Skin में कोई ग्लो नज़र आता नहीं है। तो इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि Skin अगर हाइड्रेट नहीं है तो Skin को हाइड्रेट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सेलुलर हाइड्रेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेलुलर हाइड्रेशन डिपेंड करता है आपके इलेक्ट्रोलाइट्स पे, sodium, potassium, calcium, magnesium. But natural electrolytes कौन सा होता है? फर्स्ट है water and salt, Himalayan pink salt. Yes guys, Himalaya pink salt में बहुत ज़्यादा बेनिफिट है जो हमारे Skin को हाइड्रेट करता है। आपके फेस अगर डल है, डिहाइड्रेट होता है, तो अगर आप रोज़ पानी में पिंच ऑफ हिमालय सॉल्ट को अच्छे से पीते हो तो आपका जो फेस है वो डल नहीं होता है, डिहाइड्रेट नहीं रहता है, क्योंकि पानी जो रहता है वो होल्ड करता है और आपको सेलुलर हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है, जिससे हमारे फेस भी हाइड्रेट रहता है। सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम आपको पिंक सॉल्ट में मिल जाता है। नेक्स्ट है coconut water. Coconut water में सेलुलर हाइड्रेशन होता है। एक है पानी पीना और दूसरा है पानी को रिटेन करना। बॉडी का हाइड्रेशन पानी से ख़त्म हो जाता है एंड coconut water से हमें मिलता है सेलुलर हाइड्रेशन, जो हमारे फेस के लिए बहुत अच्छा होता है, because हमारे फेस को हाइड्रेट करता है। ओवरऑल बॉडी को तो हाइड्रेट करता ही है एंड coconut water में विटामिन सी है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, सोडियम है, कैल्शियम है, एंटीऑक्सीडेंट है, जो हमारे Skin का हाइड्रेशन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो coconut water डाइट पे ऐड करो। नेक्स्ट है dehydrate diet chart. Dehydrate skin के लिए सबसे पहले इंटरनल केयर करना ज़रूरी है, because आपका गट्स जब तक हेल्दी नहीं होगा आपकी Skin भी हेल्दी नहीं होगी, चाहे आप कुछ भी कर लो।
आपको उसके लिए सैलेड ऐड करना चाहिए, अपने डाइट पे ग्रीन जूस ऐड करना चाहिए, आपको डिटॉक्स करना चाहिए बॉडी को, आपको ग्रीन वेजिटेबल जो आपकी Skin को हाइड्रेट करे, ग्लो करने के लिए आपको हेल्प करे, फ्रूट जो आपके सीजनेबल फ्रूट के साथ आपकी Skin को हाइड्रेट करे। आप हमेशा कोशिश करो मैग्नीशियम, पोटेशियम, सोडियम आपके फ्रूट में हो, आपके डाइट पे हमेशा होना चाहिए। आप ऑल्टरनेट करके भी ग्रीन जूस पी सकते हो, जिससे आपका Skin हाइड्रेट करने में हेल्प करे एंड इंटरनली हेल्प करे, ताकि आपके गट्स हेल्दी रहे। गट्स को हेल्दी रखने के लिए आप डिटॉक्स वाटर ऐड कर सकते हो, पपाया ले सकते हो, बहुत अच्छे से Skin को डीपली हाइड्रेट करता है ताकि आपकी skin plump, hydrate and glowing and younger लगे। नेक्स्ट है skin care product for dehydrate skin. Internal hydration के साथ एक्सटर्नल हाइड्रेशन भी ज़रूरी है। हाइड्रेशन के लिए कुछ राइट प्रोडक्ट जो आपकी Skin को हाइड्रेट करे। Skin हाइड्रेट रहेगा तो वैसे ही आपका Skin ग्लो करेगा। उसके लिए आप लाइट जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर लगाइए जिसमें बहुत ज़्यादा Skin को हाइड्रेट करके रखे। एंड मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ न्यूट्रोजीना का Hydrating Moisturiser, बहुत अच्छा है, एक्सपेंसिव थोड़ा है, तो आप ऑल्टरनेट पे पॉन्ड्स का Hydrating Moisturiser लगा सकते हो या फिर Aqualogica का मॉइस्चराइजर। नेक्स्ट है सीरम हाइलुरोनिक एसिड जो Skin को डीपली हाइड्रेट करता है। अगर आपकी Skin डिहाइड्रेट है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप आंख बंद करके हाइलुरोनिक एसिड में अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। इससे आपको बहुत अच्छे से Skin को हाइड्रेट करता है, ग्लो करता है। एंड सबसे अच्छी बात है ये बहुत लाइट होता है, तो बहुत अच्छे से क्विक एब्जॉर्ब हो जाता है। एंड मैं तो यहाँ पे ऑर्डिनरी का यूज़ कर रही हूँ, आप डॉक्टर सेठ, डॉट एंड की एंड Aqualogica और भी बहुत सारा ब्रांड है, आप वो सब का भी यूज़ कर सकते हो। सारे हाइलुरोनिक जो एसिड है बजट फ्रेंडली भी है और अच्छे भी होते हैं। एंड इसको आप दो टाइम यूज़ करोगे, मॉर्निंग routine पे एंड नाइट routine पे, ताकि आपका Skin हाइड्रेट रहे। और Skin हाइड्रेट रहेगा तो आपकी Skin बहुत ज़्यादा ग्लो भी करेगा, पिगमेंटेशन भी नहीं होगा। जब Skin डिहाइड्रेट हो तो एक्टिव सीरम यूज़ ना करें, Skin को डैमेज कर सकता है। Skin के हाइड्रेशन के साथ साथ बॉडी का हाइड्रेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके फेस जितना ग्लो करे, हाइड्रेट दिखे, वैसे ही आपका बॉडी भी दिखनी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि फेस बहुत ग्लो करे, हाइड्रेट दिख रहा है और बॉडी बहुत ही डल, ब्लैक, डलनेस दिख रहा है। तो हमेशा बॉडी में भी Sunscreen यूज़ करें। S P F body lotion fifty मैं विश केयर का यूज़ कर रही हूँ, बेस्ट है, बजट फ्रेंडली है, बहुत टाइम तक ये चलता भी है। तो अभी तक का मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, तो आप यूज़ कर सकते हो।
कभी कभी एक्सेस डेड सेल के वजह से फेस डिहाइड्रेट दिखता है, डल दिखता है एंड ड्राइनेस भी फील होता है। उसके लिए आप केमिकल पीलिंग सॉल्यूशन यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है डिहाइड्रेटिंग सीट मास्क, जो Skin को हाइड्रेट करने के लिए बहुत हेल्प करता है, Skin को इंस्टेंट हाइड्रेट करता है, ग्लो ऐड करता है एंड Skin को सूथ करता है। सबसे अच्छी बात है हैसल फ्री एक क्विक Skin केयर है जो आप कभी भी कर सकते हो। आपको कुछ करने का मन नहीं है, सिर्फ आप सीट मास्क लगा लो एंड आपका Skin केयर वहीं पे हो गया। आपकी Skin को क्लीन करता है, रिमूव करता है एक्सेस ऑयल को एंड सबसे अच्छी बात है केमिकल फ्री होता है, तो ये सब Skin टाइप को सूट करता है। मैं मिनीसो का यूज़ करती हूँ, अच्छा है। फेस के साथ बॉडी के साथ लिप हाइड्रेशन भी उतना इम्पॉर्टेंट है, तो मैं यूज़ करती हूँ केया ब्यूटी का लिप टिंट ऑयल, जो लिप को बहुत अच्छे से एक टिंटेड कलर देता है, साथ ही साथ में बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है। मेरा तो अभी फेवरेट बन चुका है क्योंकि बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग है, Hydrating है। तो आप लोग अगर चाहो तो ले सकते हो, या फिर मैं केया ब्यूटी का लिप ऑयल भी यूज़ करती हूँ। ये कोई टिंटेड नहीं है, ये प्लेन जैसा ऑयल होता है वैसे ही ऑयल है, बट ये भी बहुत अच्छे से Skin को हाइड्रेट करता है। मार्स का मैं लिप बाम टिंटेड यूज़ करती हूँ, ये भी बहुत अच्छा है। तो फेस के साथ साथ हमारे पूरा बॉडी को हाइड्रेट करना इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हाइड्रेशन के लिए खीरा आप अपने डाइट पे ऐड कर सकते हो, आप फेस मास्क लगा सकते हो, आप सीट मास्क बना के लगा सकते हो। अब सबसे अच्छी बात है टोनर बना के फ्रिज में रख दो, उसको भी लगा सकते हो, आपकी Skin बहुत अच्छे से हाइड्रेट होता है। एंड खीरा हफ्ते में आप रोज़ खाओ। अगर आप वेट गेन कर रहे हो तो हफ्ते में दो दिन खाना, क्योंकि वेट गेन अगर जो लोग कर रहा है खीरा से वेट लॉस होता है, जो लोग वेट गेन के प्रोसेस में है वो लोग दो दिन भी खाएगा तो भी चलेगा। बट अगर आप खीरा को ऐड करते हो तो आपके Skin में इंस्टेंट एक हाइड्रेशन आता है, Skin अच्छे से ग्लो भी करता है और एक्सपेंसिव भी नहीं है, तो आप अपने डाइट पे इजीली इसको ऐड भी रख सकते हो और मेंटेन भी कर सकते हो। Skin केयर और डाइट ऐसा होना चाहिए जो हम लोग मेंटेन कर पाए अपने बजट के हिसाब से, ताकि Skin हेल्दी एंड ग्लोइंग दिखे हमेशा। ट्रेंडिंग Skin केयर को नहीं, अपने Skin केयर के प्रॉब्लम के हिसाब से आप अपने Skin केयर करें ताकि आपका Skin हाइड्रेट रहे, फेस के जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो रिफ्लेक्ट करे and skin healthy and glowing दिखे। फेस का Skin केयर करना Self care नहीं है, आपका पूरा बॉडी का Skin केयर ही Self care है। सो I hope आज के वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा एंड वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE SHARE SUBSCRIBE करना। फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।